हेलो गाइस, मेरी एक और वीडियो में आपका दिल से स्वागत है। ये मैंने दवाइयों की खाली बोतल ले ली है और आज हमसे हम इनसे बहुत ही सस्ता और बहुत ही आसान डीआईवाई बनाएंगे होम डेकोर के लिए। और इसमें एक भी रुपया आपको खर्चने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल फ्री में बनकर तैयार होगा। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। और ये मैंने इन बोतलों को यहाँ से कट कर लिया है। बोतल चाहे आप कोल्ड ड्रिंक की ले सकते हैं, दवाई की ले सकते हैं या फिर कोई और। तो मैंने ऊपर का हिस्सा इसका काट दिया है और आज हम आपको दो आइडिया बताएंगे एक ही बोतल से और आ, आपके बहुत ही काम आने वाले हैं। ये मैंने देखिए इस तरह से इसको अलग कर लिया है, आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। और ये मैंने यहाँ पर पुरानी कतरन, पुराना कपड़ा ले लिया है और अब हम इसको यहाँ से इतना काटेंगे जितना आप देख रहे हैं और इसको ऐसे काट देंगे। यहाँ पर ऊन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है अगर आपके पास नहीं है तो, या इसमें ना ही ऊन की ज़रूरत है, ना ही लेस की और ना ही रिबन की। ये बिल्कुल फ्री में बनकर तैयार होगा घर के पुराने मटेरियल से। और ये देखिए मैंने इसको ऐसे मोड़ लिया है उनको दो बार, ऊन ऊन नहीं सॉरी, ये कपड़े को इस तरह से। और अब हम इसके बीच में रख कर इसको ऐसे घुमाएंगे और इसके ऊपर अच्छे से इसको लपेट देंगे। ये याद रखना है कि इसको बीच में ही रखना है इस तरह से। और एक मैंने पतला कपड़ा काट लिया है और एक ये मोटा काट लिया था, ये पतले वाला है। और ये इसके ऊपर अच्छे से टाइट टाइट इसको कस देंगे। और ये देखिए ऐसे हो गया है तैयार। ये देखो, ये आज का डीआईवाई जो है बहुत ही आसान, बहुत ही फ़ायदेमंद और बिल्कुल फ्री में बनकर तैयार होगा। और ये मैंने लाल कतरन ले ली है, बचा हुआ कपड़ा, और आप देख रहे हैं मैंने इतना लिया है। और इसको भी हम डबल कर लेंगे। आपके पास जो भी कपड़ा हो, साड़ी का, सूट का, चुन्नी का, या फिर पुराने जो कतरन बच जाती है उनका, आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर एक बात बहुत आपको ध्यान रखनी है कि जब हम इस कपड़े को डबल करते हैं तो डबल वाला जो होता है ना, मुड़ाई वाला, वो बाहर की तरफ रखना है और जो कटाई वाला है वो नीचे दबाते हुए चलना है ताकि ये धागे दिखे नहीं। ये बात आप ज़रूर ध्यान में रखना। इस तरह से इसको हम अच्छे से कस कस कर लपेटते रहेंगे, ढीला नहीं रखना है ये हमें। इस तरह से पूरे के ऊपर हम लपेट देंगे।
यहाँ इसको ऐसे दबाना है ताकि ये धागे दिखे नहीं। और ये मैंने लपेट लिया है और आखिरी का भी देखो, ये दोनों तरफ से हम अंदर की तरफ मोड़ लेंगे। जो कटाई वाला हिस, जो हिस्सा था ना, वो दोनों तरफ से मैंने अंदर की तरफ मोड़ लिया है और ये यहाँ पर ग्लूगन से चिपका देंगे। आप चाहो तो यहाँ सुई से पक्का कर सकते हैं। ये मैंने चिपका दिया है और देखिए इस तरह से बनकर तैयार हो गया है। और ये पतले वाली जो गोटा पट्टी होती है ना, बिल्कुल सस्ते वाली वही मैंने ले ली है। और यहाँ से हम इसको ऐसे शुरू करेंगे और वही इसको हम ऐसे जालीदार लपेटेंगे जिससे कि ऊपर जाली बन जाए इस तरह से। ये बिल्कुल ही आसान है और बिल्कुल ही फ्री में, एक भी रुपया लगाने की ज़रूरत नहीं। बस ये दो रुपए की या फिर एक रुपए की ये गोटा पट्टी लगेगी आपके बस। और इसको मैंने ये ऐसे लपेट दिया, ये जाली बनकर तैयार हो गई। और बाकी की लेस को काट कर हम चिपका देंगे। मैंने चिपका दी है और ये देखिए कितना सुंदर बनकर तैयार हो गया है, बिल्कुल ही आसान। ये देखो लग रहा है क्या कपड़े का ये, जैसे कि कोई ऊन हो या फिर कोई रिबन हो। देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं। प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना आपको ये आइडिया कैसा लगा। और यह आइडिया नंबर टू, जो बोतल के ऊपर का जो हिस्सा था वो मैंने ले लिया है और यहाँ से हम इसको काट देंगे। ये मैंने काट दिया है और ये अच्छे से इसको साफ़ कर लिया है। और ये मैंने एक और कपड़ा ले लिया है। ये सब बची हुई कतरन है, सूट के ले सकते हैं, बची हुई कतरन, दुपट्टे किसी के भी आप ले सकते हैं। और इसको भी मैंने ऐसे ही डबल कर लिया है। इसको भी हम उसी प्रोसेस में लपेटेंगे, मुड़ाई वाला बाहर और जो कटाई वाला है उसको नीचे दबाते हुए चलेंगे आगे। ये दिवाली डेकोरेशन हो या फिर कोई और डेकोरेशन हो, उसमें ये आइटम्स बहुत काम आते हैं। एक ही बोतल के दो आइटम बन गए हैं। एक वो डमरू वाला जो कैंडल होल्डर, कैंडल स्टैंड, दिया स्टैंड है वो बन गया है और एक ये बनने वाला है। बची हुई कतरन से पुराने सूट, पुरानी साड़ी कुछ भी ले लीजिए। अगर आपको वीडियो लाइक ओ सॉरी पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कर देना और हमें बताना कि हमारे वीडियो आपको कैसे लगते हैं। और ऐसे ही हम पूरे के ऊपर लपेट लेंगे। ये मैंने लपेट दिया है और ये यहाँ पर हम इसको चिपका देंगे अंदर की तरफ, बाहर की तरफ नहीं चिपकाना है। ये इस तरह से बन गया है। और ये वही लेस ले ली है मैंने गोल्डन कलर वाली और इसको हम काट लेंगे। काटने के बाद यहाँ अंदर से शुरू करेंगे, यहाँ से, और इसको ऐसे लपेटते हुए पूरे के ऊपर लपेट देंगे। ये बिल्कुल ही कम टाइम में बनने वाला और बिल्कुल ही आसान और सस्ता जुगाड़ है ये, और बहुत ही प्यारे प्यारे आइटम बनकर तैयार हो गए हैं।
ये देखो, मैंने पूरा कर लिया है और इस लेस को अंदर की तरफ अब हम चिपका देंगे। आज की ये वीडियो कैसी लगी आप कमेंट में ज़रूर बताना और आप भी बनाकर देखना, ये बहुत ही आसान आइडिया है वेस्ट मटेरियल का। ये देखो, इस तरह से बन गए हैं, ये कितने सुंदर बन गए हैं। ये देखिए। Bye bye.